हलो बच्चों मैं DK Misra आपका स्वागत कर रहा हूँ अपने चैनल में Just Physics और ये चैनल बहुत छोड़ी छोड़ी बातों को लेके भी जागरुक रहता है जैसे मैंने वीडियो बनाया Complete Physics आपको हम दे रहे हैं यहाँ पे कोसिस कर रहे हैं कि Best Quality Physics आपको मिले आप लोग का प्यार चाहिए सपोर्ट चाहिए और आपको मैं पुरा श्योर करूँगा फ्री कंटेंट होगा और आप सभी बच्चों को ग्रेजवली सारे वीडियो अभी प्रोवाइड कर दिये गये हैं और हर बार हर दिन कुछ ना कुछ हम अपलोड कर रहे हैं कभी कभी किसी किसी दिन को छोड़के कंटेंट वाइज आपको सॉलिड कंटेंट हो कुश्चन डिसकसन हो हमें आपका सपोर्ट चाहिए कि अगर आपको पसंद आए तो जरू सब्सक्राइब करिए चैनल को आपको कुछ ना कुछ बेटर ही देंगे बिकास हम मैं खुद बड़ा स्ट्रिक्ट हूँ डिविएशन के मामले में डिस्टेक्शन के मामले में मैं नहीं चाहता को डिस्टेक्ट हो तो आज एक टॉपिक लिया हो बहुत ही कॉमन टॉपिक है और बहुत ही आपने भी साइज एंकाउटर हूए हो इस क्वेशन से कि रात में देर तक पढ़ें दो बजे तीन बजे तर या मॉर्निंग जल्दी पढ़ें सुके उटके पढ़ें तो बेटा मैं सबसे पहले मैं अपना बता देता हूँ मैं हमेशा देर रात तक पढ़ता था कभी भी सुबह उटके नहीं पढ़ता था and I always feel comfortable and I always feel that you know I am getting best मैं बढ़ियां करता था और मैं कभी भी जल्दी उटके नहीं पढ़ता था तो मैंने अपना पता दिया अब honest feedback दोंगा आपको देर तक पढ़ना और morning जल्दी उटके पढ़ना बहुत ज़ादा इनो इस पे कोई scientific नहीं ऐसा कह सकते हैं कि सुबह उटना बेटर माना जाता है maximum लोग कहेंगे सुबह उटना बेटर माना जाता है तो ये मेरे हिसाब से कोई बहुत ज़ादा इस पे logic नहीं है कि आप सुबह उटके ही पढ़ो ये काफी कुछ depend करता है कि आपका routine कैसा है, आपके घर का routine कैसा है, आप hostel में हो तो hostel का routine कैसा है आपके आप कितने बज़े तक पूरी family खाना खाती है काफी कुछ depend करता है इसे, आप अकिला अपने आपको isolate नहीं कर सकते आपकी family कब जाती है bed पे if they are going early to the bed और आपका खाना 9 बजे तक हो जाता है तो morning का पढ़ना हमेशा better माना जाता है और morning personally, physically मैं भी सोचता हूँ morning better होता मैं नहीं किया कभी ये मेरा सोचता है कि morning better हो अगर मैं कर पाता तो because morning जब आप उठते हो तो आप बड़े fresh होते हो अपना चेहरा सीसे में देखो आपका चेहरा बिल्कुल लाल होगा blood circulation बहुत अच्छा होता है और nature भी यही कहता है जब आप gravity के उपर जाते हो ना आप पहार चरते हो बड़े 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 चरते हो because you are moving against the gravity और अगर आप पहार से उठते हो तो you are moving towards the gravity और easy होता है तो ऐसे cases में आप अगर late nights होते हो तो nature कहता है सोजा हो और आप nature से लड़ रहे होते हो तो जब आप nature से लड़ रहे होते हो तो in fact you are fighting with two two things one with nature other is your study study कभी पसंद नहीं आता किसी को तो अब हैवी concepts एक limit के बाद नहीं सीख सकते लेट इवनिंग में आपको नीद आएगी आप इस पर सकते हो बड़ बहुत ज़दा दिवाद में नहीं आएगा बट अगर आपकी नीद पूरी आप दिन में सो जाते हो तो late night बिल्कुल सही है तो कोसिस करो कि जो भी routine फॉलो करो वो throughout the year चले बै अपने हर वीडियों बताता है अपना routine चेक करने के लिए Monday to Sunday तक का routine देख लो अगर वो पढ़ाई का अगर वो बराबर है, maintain है तो आप सही जा रहे हो अगर वो maintain नहीं है तो गलत है Sunday कोच, Monday कोच, ऐसा नहीं होना चाहिए यह routine should be fixed if you want to get the success in your life success हो सकता है बोड में बढ़िया नमबर लाना success हो सकता है IIT, JE क्वालिफाई करना success हो सकता है, NEIT क्वालिफाई करना कुछ और क्वालिफाई करना CLAD क्वालिफाई करना, NDA क्वालिफाई करना कुछ भी तो कभी भी आपने माइन को boundation मद दो, मुझे सुदो उटके ही पढ़ना है या मुझे late night पढ़ना है overall देखा जाए तो ये बहुत ज़्यादा depend नहीं करता है possible हो, तो morning कर लो लेकिन बहुत ज़्यादा depend नहीं करता है depend क्या करता है, you must be having sound mind at that time sound atmosphere atmosphere एकदम बिलकु नीट clean lighting proper होनी चाहिए dim light दो करना हो, आखरा बजाएगी lighting proper हो ventilated room हो सर्दियों में पढ़ रहे हो, ठंड नहीं लगनी चाहिए का आप काप रहे हो और पढ़ाई कर रहे हो तो फिर वही energy distribution हो गई body की तो सब बिलकुल cozy situation होनी चाहिए सर्दियों में और आप जब भी पढ़ो, तो आपको पता होना चाहिए आज मुझे इतना पढ़के सोना random पढ़ते हो, तो आपका output नहीं आएगा कि आप क्या पढ़ो, क्या पढ़ो, चलो physics पढ़ लेता हो आज क्या पढ़ो, chemistry पढ़ लेता हो biology पढ़ लेता हो, math पढ़ लेता हो ऐसा नहीं चलेगा आपको define होना चाहिए आज क्या पढ़ना है पढ़ते पढ़ते थक गया तो लिखने लगे लिखते लिखते थक गया तो पढ़ने लगे बट ये कोई आप pressure नहीं डालेंगे कि morning उठके पढ़ना जरूरी है घर के सारे बड़े बुजुर्गे पोलेंगे आप morning में उठके पढ़ो कई-कई पढ़न जगा देते हैं चार बजे पानी डाल देते हैं आपके चहरे पे आपके चदर फिख देंगे उठाके उठ जा दमकाएंगे ठपड मारेंगे लेकिन बेटा अगर आपका result अच्छा आने लगा सब सांथ हो जाएंगे पूरी दुनिया सिर्फ रजल देखती है आपके effort को तब appreciate किया जाता है जब आप result अच्छा देते हो कही की बार आप effort करते हैं रजल नहीं आता है तो बहुत close circle के लोग ही आपको appreciate करते हैं अधरवाइस कोई appreciate नहीं करता तो आपका अपना routine होना चाहिए should be the best और जो भी पढ़ो proper पढ़ो disturb अपने आपको मत करो I hope एचोटी सी बात आपको help की होगी thank you very much and आप एसे benefit उठा दे रहना thank you